डियर एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी अपने क्लास में करेंगे class 11 Chemistry चैप्टर 12 से NCERT exercises question 12.16। क्वेश्चन को पहले पढ़ेंगे, क्या कह रहा है क्वेश्चन समझेंगे, उसके बाद मैं आपको एक ऐसा ट्रिक, ऐसा टिप्स दे दूंगी जिससे आप इस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पे तो सॉल्व कर लोगे ईजिली, और साथ ही साथ आप कहीं भी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा, इवन इसको चेंज करके भी आएगा, तो आप बनाने के लिए तैयार हो जाओगे। पर्पस यही होता है इस क्वेश्चन के माध्यम से आपको कॉन्सेप्ट देना कि आपके दिमाग में पूरी तरह से कॉन्सेप्ट रहे और आप किसी भी तरीके से क्वेश्चन आए, कहीं भी घुमा के भी पूछे तो आप उसे कर सको। ठीक है, तो उसके लिए करना सिर्फ इतना ही है आपको कि पूरी वीडियो को देखना है और शिद्दत के साथ देखना है। यानी जब आपका दिल रहे पढ़ने का, आपको सीखने का दिल रहे, तभी आप पढ़ाई करें, अदरवाइज पढ़ाई ऊपर ऊपर से चली जाती है। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं क्लास और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। ओके, क्वेश्चन है, for the following bond cleavage use curved arrow to show the electron flow and classify each as homolysis और heterolysis. तो नीचे आपके ऑप्शंस दे रखे हैं क्वेश्चंस ए बी सी डी के फॉर्म में, उसमें वह बोल रहा है कि बॉन्ड क्लीवेज को दिखाइए और इलेक्ट्रॉन के फ्लो को दिखाने के लिए कर्व्ड एरो का इस्तेमाल कीजिए और ये भी क्लासीफाई कीजिए, ये भी बताइए कि वो homolysis है या heterolysis है। ये दो तरह का बॉन्ड, बॉन्ड फिजन होता है, homolysis और heterolysis. ठीक है, identify reactive intermediate produced as free radical, carbocation and carbanion. ठीक है, तो ये तीन ही तरह का reaction intermediates होता है। तो ये भी कह रहा है आपको कि आइडेंटिफाई कीजिए कि फ्री रेडिकल बनेगा, कार्बोकटायन बनेगा या carbanion बनेगा। ठीक है, समझ गए, ये हो गया क्वेश्चन। अब देखिए आपके पास क्वेश्चन में नंबर फर्स्ट दे रखा है। तो देखिए जब क्वेश्चन आप सॉल्व करने बैठेंगे तो सबसे पहला काम कीजिए, थोड़ा सा आप एक बारी, थोड़ा देख लीजिए कि कैसे आप ऐसे क्वेश्चन को फटाक से बना पाएंगे। तो देखिए homolysis, ये दिख नहीं रहा है ना, होमो, homolysis, homolysis अगर होता है तो इसमें सेम स्पीसीज बनता है, सेम स्पीसीज बॉन्ड ब्रेक। ये homolysis क्या है, एक टाइप्स ऑफ बॉन्ड फिजन है जिसमें सेम स्पीसीज तैयार होता है, सेम ही स्पीसीज बनता है। और साथ ही साथ आप याद कर लें कि इसमें फ्री रेडिकल ही बनता है, फ्री रेडिकल ही बनता है। बात आई समझ में आपके? homolysis का पहचान हो गया कि एक पहचान है कि सेम स्पीसीज बनता है, यानी जब बॉन्ड ब्रेक करेगा तो दो सेम स्पीसीज आपको मिलेंगे। मान लीजिए Cl है, Cl है, जब ये बॉन्ड अगर ऐसे करके ब्रेक करके Cl free radical, Cl free radical बना ले तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, homolysis हुआ। क्यों? क्योंकि सेम स्पीसीज बना। ठीक है, क्लोरीन फ्री रेडिकल बना और सेम स्पीसीज हो गया, तो ये आपने समझ लिया। उसके बाद बारी आती है heterolysis की। तो heterolysis आपको, ठीक है, ये भी बॉन्ड फिजन ही है। इसमें क्या होता है आपका, टू डिफरेंट बनेगा, सेम नहीं बनेगा, डिफरेंट बनेगा, क्योंकि हीट्रो का मतलब ही होता है डिफरेंट, ठीक है। टू डिफरेंट स्पेसीज बनेंगे और साथ ही साथ इसमें क्या क्या बन सकता है, कार, कार्बोकैटायन बन सकता है, ठीक है, और, और क्या बन सकता है, carbanion बन सकता है। बात आई समझ में? अब इसमें भी समझ लीजिए, कार्बोकैटायन का मतलब है कि सी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज का होना और carbanion का मतलब है सी के ऊपर निगेटिव चार्ज होना। यही बेसिक था, बस इतना अपने दिमाग में आप बैठा लीजिए कि homolysis that type of bond fission in which same species form, यानी फ्री रेडिकल फॉर्म। और ये हेल्ड होता है कब, जब आपका अल्ट्रावायलेट रेज होगा या फिर आप सोर्सेज ऑफ एनर्जी डालेंगे तब ये होता है। ओके क्लियर। और heterolysis में क्या होता है, टू डिफरेंट स्पीसीज बनते हैं जिसमें कार्बोकैटायन बनता है और carbanion बनता है। कार्बोकैटायन में कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज हो जाता है और carbanion में निगेटिव चार्ज होता है। यहाँ पे क्या हो गया, इतना बेसिक था आपको इसको बनाने के लिए। ओके, तो इतना आपने देख लिया। अब चलिए क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में यहाँ आपका पहला, आप फटाक से आपको क्वेश्चन अब तुरंत समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे बॉन्ड का क्लीवेज किस तरीके से हुआ। ये फ्री रेडिकल आपको दिख रहा है, ये आपके बुक में दे रखा है, मैंने अपने से नहीं लिखा है, ये बुक में दे रखा है, तो लिखा मैंने ही है लेकिन बुक से लिखा है, ठीक है। तो ये फ्री रेडिकल हुआ, तो आपने यहाँ देखा सेम स्पीसीज बन रहा है भैया और फ्री रेडिकल भी है, तो ये किस टाइप का बॉन्ड फिजन हो गया, homolysis हो गया, हुआ homolysis हुआ। और ये क्या कहलाएंगे, free radical, हाँ फ्री रेडिकल, समझ गए आप। ये तो मैंने आपको बताया है, आप खुद भी कर लेते, ठीक है। ये हो गया आपका फ्री रेडिकल। नाउ अब इस क्वेश्चन पे आइए, वो तो बहुत इजी था, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान देकर बनाना है। जैसे इस टाइप से दे दिया, ऐसा दे दिया तो बस डिब्बा गुल के भैया ये समझ ही नहीं आ रही क्या लिखा है। तो इसमें करना क्या है मेरे बच्चों, देखिए ऐसे करो, ओ किया, मैंने आपको सिखा रखा है कि बॉन्ड खींचा गया, it means कि वो कार्बन है, ठीक है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका, तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से किया, तो यहाँ ये कार्बन है, यहाँ पे क्या है हमारा कार्बन है। तो जब यह कार्बन होगा, यहाँ भी कार्बन है, समझिएगा एक ही जगह पे हम काम करेंगे, तो कार्बन हो गया, आपने ये समझा कि ये कार्बन है, ठीक है। तो अब आप समझे यहाँ पे कार्बन का टेट्रावेलेंसी कौन पूरा करेगा, जब नहीं कुछ होता है तो हाइड्रोजन पूरा करता है टेट्रावेलेंसी, तो एक वैलेंसी तो इधर से पूरा हो चुका है, तो तीन ही ना चाहिए इसे और, तो इसके पास तीन हाइड्रोजन आ जाएगा, आएगा। ये दिखाना होता है, जैसे आपने जब ऐसा लिखा वो अंडरस्टूड होता है, पता होता है हमें कि ये होता है। मैंने थ्योरी सेक्शन में पढ़ाया है आपको कि ये आ, मतलब ये बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है तो बॉन्ड लाइन में ये अंडरस्टूड होता है, ठीक है। तो देखिए ओ एच माइनस है तो आपका देखिए ओ एच माइनस क्या करेगा, वाटर बना रहा है, तो एच प्लस आयन ले जाएगा तभी तो वाटर बनाएगा। तो आप समझिए अगर यहाँ से एच प्लस आयन निकलता है, एच प्लस आयन यानी इसने अपना क्या किया, इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, किसको, देखिए इसके लिए पेन थोड़ा चेंज कर दें। यहाँ पे एच प्लस आयन का मतलब क्या है, इस बॉन्ड के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है, एक कार्बन का एक हाइड्रोजन का, तो हाइड्रोजन ने क्या किया, अपना इलेक्ट्रॉन इसे दे दिया, अपना इलेक्ट्रॉन इसे दे दिया, दे दिया और H plus के फॉर्म में निकला और यही H plus इसके साथ जाके जुड़ गया ऐसे, तो बना लिया आपका क्या, देखिए ऐसे बॉन्ड डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे मैंने कार्बन ऐसे दिखाया है आपको। जैसे ही इसने अपना इलेक्ट्रॉन इसे दिया तो इसके ऊपर क्या हो जाएगा, निगेटिव चार्ज हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ एच टू ओ बन गया। तो ये आपने क्या देखा कि सी के ऊपर क्या आया, निगेटिव आया, तो निगेटिव किस पे होता है, कार्ब अनायन पे होता है, तो ये हो गया आपका कार्ब अनायन, ठीक है। और ये आपका क्लीवेज कैसा हो गया, heterolysis. हमने मैंने आपको पहले ही कह दिया है अगर निगेटिव बन रहा है तो, तो भी carbanion पॉजिटिव बनेगा, पॉजिटिव बनेगा तो कार्बोकैटायन, और वो भी heterolysis ही होगा, और carbanion भी heterolysis से ही बनेगा। तो आपने समझ लिया इसे, सिर्फ ये समझना है आपको कि ये कैसे काम कर रहा है, ठीक है, क्लियर। अब आगे बनाते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ऐसा दिया है सी नंबर पे, ठीक है। तो इसमें क्या किया, ये मैंने आपको बॉन्ड लाइन बोला कि ये जहां जहां आप देखें ऐसे क्या, तो वो क्या है, यहाँ पे डाल दिया ब्रोमीन, तो आपने समझ लिया कि ये ब्रोमीन है यहाँ पे, ठीक है। और नहीं डाला तो यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है, ठीक है, क्लियर आपको। जैसे यहाँ पे नहीं डाला था तो मैंने कार्बन लिखा, अगर यहाँ पे ब्रोमीन लिख देता, यहाँ पे कुछ और लिख देता तो वो लिख देता, वो रहता वहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज हो गया। तो आप देखिए अपने प्रोडक्ट में आप देखिए बी आर माइनस बन रहा है आपका, बी आर माइनस, और इस पे पॉजिटिव हो जा रहा है यहाँ इस कार्बन पे, है ना, इस कार्बन पे पॉजिटिव हो जा रहा है। तो आपको क्या करना है, बी आर माइनस यानी इस तरह से आपका इस तरीके से क्या हो जाएगा, बॉन्ड लेके जाएगा इलेक्ट्रॉन। तो बी आर माइनस क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग है, एक कार्बन के थ्रू और एक ब्रोमीन के थ्रू, तो वो ब्रोमीन क्या कर रहा है, दोनों को लेके बाहर चला गया, तो बी आर माइनस हो गया। और चूंकि इस कार्बन ने अपना इलेक्ट्रॉन ब्रोमीन को दिया, किस कार्बन ने, यहाँ पे जो कार्बन है उसने अपना इलेक्ट्रॉन इसको दिया है, इसलिए इसके ऊपर क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, क्योंकि इसने दिया पॉजिटिव, इसने लिया निगेटिव, तो ये क्या हो गया, कार्ब, कार्बोकैटायन, ठीक है, कार्बोकैटायन हो गया। और ये क्लीवेज कैसा हो गया, मैं heterolysis, heterolysis, यही तो बताना था। ये ये कर्व्ड एरो आपने शो कर दिया और ये बता दिया कि कार्बोकैटायन बना, ये फिजन कैसा है, तो heterolysis फिजन हो गया, क्लियर।
तो देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपका, तो समझिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या करना है, ई प्लस को इस पे अटैक करना है और इस तरह का बनेगा, ठीक है। तो इसमें देखिए आपको क्या करना है कि ई प्लस यहाँ पे आ रहा है, it means कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच रहेगा तभी सिस्टम यहाँ पे ई प्लस ले पाएगा। ये बेंजीन रिंग क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम है। उसके बावजूद क्या है आपका कि ये आपको शो करना है कि आपका जो है यहाँ पे प्लस चार्ज कैसे हो जाएगा। देखिए जब इलेक्ट्रॉन ऐसे आप शिफ्ट कराएंगे, ये इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा इस तरीके से, समझिएगा, समझने के लिए सिर्फ कर रही हूँ, ऐसे आपका एक बारी में बन जाता है ये सब। तो यहाँ पे आपका निगेटिव हुआ ना, निगेटिव हुआ, अब क्या करेगा, और यहाँ पॉजिटिव हो गया आपका। तो देखिए ई प्लस, चूंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है तो वो कहाँ जाएगा, जहाँ इलेक्ट्रॉन रिच रिच है सिस्टम, तो वो कहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा। तो यहाँ गया और इसने क्या बना लिया आपका, इस तरीके से बना लिया, देखिए ऐसे, और ई यहाँ पे आके जुड़ गया और यहाँ पे क्या हो गया आपका पॉजिटिव चार्ज। तो ये क्या हो गया, कार्बोकैटायन जैसा हो गया, और ये क्या हो गया, heterolysis हो गया, heterolysis बॉन्ड फिजन हो गया। तो बस लिख दिया मैंने, heterolysis बॉन्ड फिजन हुआ। एरो आपको दिखा दिया मैंने किस तरीके से आपका इलेक्ट्रॉन शिफ्ट कर रहा है, हाँ, और कैसे क्यों काम कर रहा है ये भी मैंने आपको बता दिया। ये सब मैकेनिज्म का पार्ट है जो आपको समझना होता है। तो इस तरीके से, और जब पॉजिटिव बना तो कार्बोकैटायन, अगर निगेटिव बना देगा, मान लीजिए इसी क्वेश्चन को कहीं पे ऐसे दे दे कि निगेटिव बना दिया तो carbanion बन गया। तो ये सब बातों का ध्यान रखिए, और ये ऐसे क्वेश्चंस बहुत इजीली सॉल्व होते हैं, कोई मेहनत नहीं होती है। और अगर यहाँ पे दस मिनट का समय आपका गया है ना, तो सिर्फ इसलिए क्योंकि हर एक छोटी छोटी बेसिक बातों को मैंने यहाँ समझाया है आपको, ताकि एक भी बच्चा ऐसा ना हो कि समझ ना सके। मान लीजिए कुछ लोगों को पूरी जानकारी होती है तब वो वीडियो देखते हैं तो वो आसानी से समझ लेते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल ही जीरो लेवल से देखते हैं, उन्हें कुछ पता ही नहीं होता है, तो फिर वो भी कैसे समझेंगे। इसके लिए हर एक बातों को बताया जाता है, ठीक है। तो इस आशा के साथ कि ये वीडियो आपके समझ में आए, ये क्वेश्चन आपके समझ में आए, जैसे ही समझ में आए बच्चों लाइक किया कीजिए, कमेंट किया कीजिए, ताकि मेरे समझ में आ जाए कि आप बच्चों को मेरा पढ़ाया समझ में आता है और वीडियो बनाने का सिलसिला ऐसे ही मैं जारी रख सकूं। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप अपना सपोर्ट बनाए रखेंगे। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के।